Algo trading क्या होता है, आप किस तरीके से algo trading शुरू कर सकते हैं, क्या प्लेटफॉर्म हमारे लिए अवेलेबल है, क्या इसकी कॉस्ट है, इसके क्या फ़ायदे होते हैं, और स्टेप बाय स्टेप अगर आप algo trading करना चाहते हैं तो कैसे आप शुरू कर सकते हैं, कैसे किसी प्लेटफॉर्म को यूज़ करके आप algo trading कर सकते हैं, ये आज इस वीडियो में हम सीखेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि हम नॉर्मल ट्रेडिंग से algo trading जो है वो किस तरीके से डिफरेंट है। एक्चुअली होता क्या है कि जब भी हम कोई ट्रेड लेते हैं और हम अपने स्टॉप लॉस या टारगेट या तो हम उसमें लगाते नहीं हैं, और लगाते हैं और हमारी तरफ लॉस आने लगता है तो हम उसको हटा देते हैं या थोड़ा-थोड़ा नीचे खींचते चले जाते हैं, या हम हमारे स्टॉप लॉस सिर्फ हमारे माइंड में रखते हैं और सोचते हैं कि चार्ट में लाइन खींच के कि जब मार्केट यहाँ आएगा तो हम इससे एग्जिट कर जाएंगे, लेकिन जब हमको लॉस दिखता है तो हम सोचते हैं नहीं थोड़ा और वेट कर लेते हैं, थोड़ा और वेट कर लेते हैं, और ऐसे करते करते लॉस बढ़ जाता है। और ये होता है आपके इमोशंस की वजह से कि आपके इमोशंस जो हैं जिस समय पे जो एक्शन लेना चाहिए वो डर या किसी और वजह से आप वो ले नहीं पाते, क्योंकि आपको लॉस दिखता है तो या तो आपको डर लगता है कि अरे यार अगर मैंने इसे बुक कर लिया तो ये लॉस मुझे आ जाएगा, बुक नहीं किया तो हो सकता है कि ये लॉस वापस रिकवर हो जाए, तो इसलिए हम उस लॉस को बुक नहीं करते हैं और लॉस कई बार बढ़ता चला जाता है। तो इसके लिए हम algo trading जो यूज़ करते हैं उसमें मेन बेनिफिट यही होता है कि हमारे इमोशंस जो हैं वो उससे बाहर हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए आपने कोई भी एक स्ट्रेटजी, स्ट्रेटजी कोई भी हो सकती है, आप जो डिफाइन करेंगे एल्गो में वो स्ट्रेटजी होगी, वो भी मैं बताऊंगा कि आप कैसे करते हैं। तो जो भी आपने स्ट्रेटजी डिफाइन की, अपना entry time, exit time, entry condition, exit condition आपने डिफाइन करके मार्केट में डाल दी, तो आपको फिर बैठ के ट्रेड को देखना नहीं है। आपने मान लीजिए सुबह सुबह ये ट्रेड अगर आपने डाल दिया तो उसके बाद फिर आप उठ के अपने ऑफिस जा सकते हैं, ट्रेड एग्जीक्यूट होगा अपने आप। अगर स्टॉप लॉस हिट हुआ तो स्टॉप लॉस हिट होकर एग्जिट हो जाएगा, नहीं तो प्रॉफिट हुआ तो डे एंड तक प्रॉफिट करके एग्जिट हो जाएगा। तो इस तरीके से आपके इमोशंस को आपके ट्रेड से बाहर निकाल देता है। तो आप इसे किस तरीके से कर सकते हैं, इसके लिए मैं आपको अपनी स्क्रीन पे लेके आता हूं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये Algotest की वेबसाइट है। ये Algotest की वेबसाइट जो है, आ, ये आपको आपके algo trading करने में अलाउ करती है। आपको हर हफ्ते 25 जो है वो बैक टेस्टिंग फ्री में आपको अलाउ करती है। तो आप इसका ये वेबसाइट यहाँ पे देख सकते हैं algotest dot in. इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। आप वहाँ से क्लिक करके ये वेबसाइट पे आप जा सकते हैं। वेबसाइट पे आप अपना अकाउंट फ्री में बना सकते हैं। ये देखिए, ये जो साइन अप वाला जो पेज है, यहाँ से आप अपना अकाउंट फ्री में बना सकते हैं। अकाउंट बनाने के बाद आप उसमें लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद आप इस तरह से जो है इस पेज पे आएंगे। यहाँ पे आप ये गो टू डैशबोर्ड में आप जाएंगे तो इस तरह का आपको इंटरफेस मिलेगा। तो अभी यहाँ पे हम चार चीज़ें देखेंगे। पहली चीज़ कि आप अपना अकाउंट कैसे सेटअप करेंगे, मतलब यहाँ पे Algotest में आप किस तरीके का सेटअप करेंगे। इसे आपका जो भी आपका ब्रोकर है, चाहे आपका ब्रोकर ज़ीरोधा हो, धन हो, या Shoonya हो या कोई भी और हो, इनके पास पूरी ब्रोकर की मैं लिस्ट बताऊंगा कि आप उनसे किस तरीके से आप उनके साथ इंटीग्रेट करेंगे। फिर नेक्स्ट स्टेप होती है आपकी स्ट्रेटजी बनाना, वो भी मैं बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपनी स्ट्रेटजी बना सकते हैं, चाहे वो आप शेयर में बनाना चाहें, चाहे वो अपने ऑप्शन में बनाना चाहें, दोनों में बताऊंगा। बेसिक वाली स्ट्रेटजीज इस वीडियो में बताऊंगा। इसके बाद एडवांस स्ट्रेटजी भी होती है जो TradingView के साथ अलर्ट लगा के लगाई जाती है, वो थोड़ी एडवांस होती है। अगर आप लोगों की रिक्वायरमेंट है तो नीचे आप कमेंट में मुझे बताइए और वो स्ट्रेटजी भी आपके लिए मैं बना दूंगा। तो वो ये स्ट्रेटजी बनाना और फिर उसके बाद उस स्ट्रेटजी को बैक टेस्ट करना। बैक टेस्ट करने का मतलब है कि आप उस स्ट्रेटजी को पिछले एक साल दो साल के लिए आप टेस्ट कर सकते हैं फ्री में। एक हफ्ते में आप 25 बार बैक टेस्ट फ्री कर सकते हैं, ये AlgoTest देता है। तो आप बैक टेस्ट करके आप देख सकते हैं कि स्ट्रेटजी जो है काम करती है कि नहीं करती है, प्रॉफिट देती है या लॉस देती है। फिर चाहें तो आप उसे फॉरवर्ड टेस्ट कर सकते हैं। फॉरवर्ड टेस्ट का मतलब होता है कि जो मार्केट में चल रहा है, जिसे हम पेपर टेस्टिंग बोलते हैं, जैसे मार्केट में जो प्राइस चल रहा है उसके हिसाब से आपको अभी क्या प्रॉफिट लॉस दिख रहा है, तो पेपर टेस्टिंग कर सकते हैं, जिसे यहाँ पे फॉरवर्ड टेस्ट बोला जाता है। उसके बाद इसे मार्केट में लाइव डाल सकते हैं। तो सबसे पहले आ, आपको बता दूं कि ये जो यहाँ पे जो इंटरफेस है आपके सामने, इसमें पॉइंट सिस्टम होता है। और अगर आप इसकी प्राइसिंग देखें तो देखिए प्राइसिंग है कि आपको दो सौ निन्यानवे रुपये में तीन सौ क्रेडिट मिलते हैं, ठीक है। तो हर क्रेडिट से आप क्या कर सकते हैं वो मैं आपको समझाता हूं, लेकिन ये आप ऐसा समझिए कि एक रुपये का मोटा मोटा एक क्रेडिट अगर आप सबसे कम अमाउंट वाला खरीदते हैं, लेकिन अगर आप ज़्यादा वाला खरीदते हैं तो आपको पाँच हज़ार रुपये में सात हज़ार पाँच सौ रुपये यानी सड़सठ सिक्सटी सेवन पैसे पे आपको एक क्रेडिट मिल जाता है। तो ये तो पहली बात तो ये प्राइसिंग है। और ये बैक टेस्टिंग के अलावा है, मतलब बैक टेस्टिंग आपको हर हफ्ते 25 बैक टेस्ट आपको फ्री में मिलेंगे। उसके बाद अब ये क्रेडिट यूज़ कहाँ होते हैं तो ये आपको मैं समझाऊं तो आप यहाँ पे मान लीजिए AlgoTest के होम पेज पे आएंगे तो आ, यहाँ पे आपके देखिए ये फॉरवर्ड टेस्ट है और ये लाइव ट्रेड है। तो अगर आप फॉरवर्ड टेस्ट करना चाहें या लाइव टेस्ट करना चाहें, इनके लिए आपको ये क्रेडिट यूज़ करने होते हैं। तो ये जो नो प्लान दिख रहा है आपको, नो प्लान एट फाउंड, यहाँ आप एड प्लान पे देखेंगे तो देखिए फॉरवर्ड टेस्ट करने के लिए अगर आपको एक टेस्ट 28 दिन तक चालू करके रखना है तो उसके लिए देखिए आपको 50 क्रेडिट की ज़रूरत पड़ेगी, यानी पचास रुपये लगभग। अगर आप सबसे कम वाला प्लान लेते हैं तो, ज़्यादा वाला लिया तो तीस पैंतीस रुपये के आसपास। अगर आप एक ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बना के उसको 28 दिन तक रन करना चाहते हैं तो जैसे ये देखिए एक डाला तो उसके लिए आपको 100 क्रेडिट की ज़रूरत पड़ेगी, यानी लगभग निन्यानवे रुपये के आसपास सबसे ज़्यादा, उससे भी कम हो सकता है, जैसे मैंने बताया साठ पैंसठ रुपये के आसपास भी, सिक्सटी सेवन रुपीज़ के आसपास भी ये आ जाता है अगर आप हायर वाला प्लान लेते हैं। और ये 28 दिन तक के लिए आपकी चालू होती है। तो ये आप जो है ये अभी नेक्स्ट स्टेप आएगा, लेकिन उससे पहले आपका जो स्टेप है वो देखिए हम फिर यहाँ होम पेज पे आते हैं और ये है कि आपका जो भी ब्रोकर है उससे कैसे कनेक्ट करना है, ठीक है। तो अभी देखिए ये आप देख सकते हैं कि मैंने ये मेरे ब्रोकर से जो है वो कनेक्ट किया हुआ है। यहाँ पे आपके सामने बहुत सारे देखिए ये, ये ब्रोकर्स हैं। अभी ये देखिए ये जो ब्रोकर से कनेक्ट किया हुआ है इसको मैं आपके सामने मैं, मैं डिस्कनेक्ट कर देता हूँ और फिर से मैं कनेक्ट करता हूँ। मैंने एक और AlgoTest का वीडियो बनाया था जहाँ मैंने Shoonya या जिसे हम फिनवासिया भी बोलते हैं, उनके साथ भी किस तरह का इंटीग्रेशन होता है वो मैंने बताया था, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप Shoonya के साथ ट्रेड करते हैं, वहाँ फ़ायदा ये होता है कि आपको ट्रेड का जो है वो इंडिविजुअल पैसा नहीं देना होता है, बाकी सब पे आपको बीस रुपये बाइंग बीस रुपये सेलिंग मोटा मोटा लगता है, फिनवासिया पे फ्री होता है। लेकिन आज मैं आपको जो है वो धन के साथ में दिखाऊंगा। तो देखिए और भी बहुत सारे हैं, इनमें से आप किसी के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं। मैं जो है वो अभी धन के साथ कनेक्ट करूंगा। तो अब किसी के साथ भी कनेक्ट करना हो आपको, उसके सामने ये जो सेटअप लिखा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो उसके सामने इंस्ट्रक्शंस आएंगे कि आपको करना क्या है। देखिए, ठीक है, तो आपको इंस्ट्रक्शन आएंगे, ये बोल रहा है कि पहले आप वेब डॉट धन डॉट को पे जाइए। तो हम इसको एक विंडो में ये हमने यहाँ पे खोल लिया है वेब डॉट धन डॉट को, और उसके बाद ये बोल रहा है कि माई प्रोफाइल ऑन धन पे जाइए। ठीक है, तो माई प्रोफाइल ऑन धन जो है वो आप यहाँ आएंगे इस तरह से, और ये माई प्रोफाइल ऑन धन पे आए। अब थर्ड स्टेप ये बोल रहा है कि copy your client ID from under profile detail. तो यहाँ पे आपकी क्लाइंट आईडी है, देखिए ये ये आपको दिख रही है, ये आपकी क्लाइंट आईडी है, इसे आप कॉपी कर लीजिए यहाँ पे क्लिक करके, ठीक है, और इसको आपको यहाँ पे जो है ये इस तरीके से पेस्ट कर देना है। ठीक है, सिर्फ इतना सा काम है, आपको अपने धन के प्रोफाइल में जाके ये क्लाइंट आईडी आपको जो है वो यहाँ पे पेस्ट करके और ऐड धन कर देना है। ठीक है, तो ये आपने इसको एक इंस्ट्रक्शन दे दिया कि इस अकाउंट से कनेक्ट करना है, लेकिन ये कनेक्ट हुआ नहीं है, आपको इसमें लॉगिन करना पड़ेगा हर दिन सुबह। तो ये देखिए लॉगिन का बटन है, ये मैंने लॉगिन पे क्लिक किया, ये ऑटोमेटिक आपको जो है वो धन पे लेके जाएगा, और मैं अभी यहाँ पे आपके सामने मैं लॉगिन कर देता हूँ। तो इस तरीके से ये मैंने लॉगिन डाला और ये मैंने अपना पिन डाल दिया है, और आप देख सकते हैं कि Dhan account successfully connected for the day. तो ये आज के लिए कनेक्टेड है, आपको कल सुबह आके फिर लॉगिन करना पड़ेगा। तो हर दिन आपको ये लॉगिन करना पड़ता है। ठीक है, तो अभी देखिए ये लॉग्ड इन हो गया है। अब हम वापस दोबारा AlgotEst में आएंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि ये धन लॉग्ड इन। तो ये एक स्टेप है जो आपको हर दिन करनी है। धन हो, Shoonya हो, कोई भी आपका दूसरा ब्रोकर हो, पूरे ब्रोकर की लिस्ट आप ये ब्रोकर सेटअप पेज पे यहाँ पे देख सकते हैं। इनमें से कोई भी ब्रोकर है आप कनेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये पहली स्टेप हो गई कि आपका ये कनेक्शन हो गया। इससे पहले पॉइंट सिस्टम मैंने आपको बताया था कि आपको पॉइंट्स की जरूरत पड़ेगी जो आप प्राइसिंग पेज पे देख के और यहाँ से बाय कर सकते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप आती है कि आप स्ट्रेटजी कैसे बनाते हैं। तो देखिए, आप स्ट्रेटजी मान लीजिए शेयर्स पे बनाएं या स्ट्रेटजी मान लीजिए ऑप्शन पे बनाएं। एक सिंपल सा मैं पहले मैं जल्दी से एक शेयर का एग्जांपल लेता हूं, फिर एक ऑप्शंस का एग्जांपल लूंगा। ठीक है, तो देखिए ये देखो स्टॉक्स जो लिखा है यहाँ पे आप मान लीजिए एक काम करते हैं, सिंपल मूविंग एवरेजेस का क्रॉसओवर हम स्ट्रेटजी बनाते हैं 20 और 50 का। तो इफेक्टली मान लीजिए ये मैंने ऐड न्यू किया। ठीक है, लेट्स से मैं बोलता हूँ आई सी आई सी आई सी आई सी आई आई सी आई सी आई बैंक पे हम एक स्ट्रेटजी बनाते हैं। लेट्स से क्या होगा, हाँ ये आ गया आई सी आई सी आई बैंक, इसको हमने सेलेक्ट कर लिया। ठीक है, अभी आई सी आई सी आई बैंक का प्राइस क्या चल रहा है वो हम यहाँ पे थोड़ा सा देख लेते हैं। आईसीआईसीआई बैंक का इस समय प्राइस चल रहा है नौ सौ चालीस रुपये अप्रॉक्सीमेटली, ठीक है। अब हमारी स्ट्रेटजी क्या है देखिए, अब हमारी मान लीजिए और उसका एक लॉट आईसीआईसीआई बैंक का एक लॉट जो है वो कितने का पड़ता है, आ, सात नहीं सॉरी एक मिनट, आईसीआईसीआई बैंक का लॉट सात सौ का लॉट है, ठीक है। तो मान लीजिए हम एक लॉट का ट्रेड लेते हैं, ठीक है, तो 700 क्वांटिटी डाल दिया। अब ये कैंडल आप जो कंडीशन लगा रहे हैं वो एक मिनट की कैंडल पे, तीन मिनट की कैंडल पे, पाँच मिनट की, किस कैंडल पे लगा रहे हैं। तो जैसे मैं पाँच मिनट की कैंडल पे कंडीशन लगा रहा हूँ और मेरी कंडीशन एंट्री की कंडीशन क्या है वो पहले मैं यहाँ डालता हूँ। एंट्री कंडीशन पहली मेरी कंडीशन है कि मेरा सिंपल मूविंग एवरेज जो है S M A, simple moving average मान लो 20 वाला सिंपल मूविंग एवरेज जो है वो अगर नीचे से ऊपर को क्रॉस करता है, यानी क्रॉस अबव, नीचे से ऊपर को क्रॉस करता है मेरे लेट्स से 50 एस एम ए को, ठीक है। ये मैं सिंपल एक स्ट्रेटजी बता रहा हूं, तब हमको बाय करना है। तो ये हमारी बाइंग कंडीशन है, ठीक है, एक सिंपल एग्जांपल। अब इसमें आप चाहें तो और एक थोड़ी कंडीशन एंड करके ऐड कर सकते हैं। तो मैं बोलूँगा नहीं, ये कंडीशन के साथ में एक और कंडीशन मैच होनी चाहिए, जैसे लेट्स से आरएसआई जो है वो 50 से ऊपर होना चाहिए, तो मैं वो भी यहाँ ऐड कर सकता हूँ कि लेट्स से मेरा आरएसआई जो है 14 आरएसआई जो है वो 50 से ऊपर होना चाहिए, ठीक है। जैसे मैंने ये कंडीशन ऐड कर दी, ठीक है, सॉरी, ये तो ये मेरी बाई कंडीशन हो जाएगी। अब ये कंडीशन जो है जब भी मार्केट में आएगी आईसीआईसीआई के प्राइस में तो ये आपका बाय हो जाएगा। अब एग्जिट कब करना है वो भी आप इस तरह से कंडीशन लगा सकते हैं। लेट्स से मैं इसको फिर थोड़ा स्क्रॉल कर देता हूँ कि मेरा सिंपल मूविंग एवरेज, मेरा 20 वाला जो सिंपल मूविंग एवरेज है वो ऊपर से नीचे को crosses below forty sorry fifty moving average, ठीक है। तो देखा आपने, यहां हमने बोला कि एसएमए नीचे से ऊपर क्रॉस करे और मार्केट बुलिश हो तो हमने एंट्री करनी है, और ये जो है मार्केट ऊपर से नीचे को आए तो एग्जिट करनी है। बस ये मेरी इतनी सी स्ट्रेटजी हो गई। अब आप इसको चाहें तो बैक टेस्ट करें और फिर सेव कर लें। तो ये आपकी, ये मैं आपके सामने करके नहीं दिखा रहा हूँ, ये मैं बता रहा हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता कि ये स्ट्रेटजी आप ऐसे कैसे उठा लें, हो सकता है ये स्ट्रेटजी लॉस दे, आपको बैक टेस्ट करके देखना है, ठीक है। तो इस तरह से आप स्ट्रेटजी को बना के सेव कर सकते हैं। ये पहला एग्जाम्पल है। दूसरा एग्जाम्पल हम लेते हैं, मान लीजिए हम कोई दूसरी स्ट्रेटजी ऑप्शंस में बना के देखते हैं, ठीक है। तो अभी मान लीजिए कि नई स्ट्रेटजी हम बोलते हैं कि ये हम इंडेक्स में बात कर रहे हैं, लेट्स से हम निफ्टी में कोई स्ट्रेटजी बनाते हैं और बोलते हैं कि नौ बज के लेट्स से पच्चीस मिनट पे हमारी एक स्ट्रेटजी एंटर हो और तीन पंद्रह पे एग्जिट हो जाए या तीन बीस पे एग्जिट हो जाए मान लीजिए, ठीक है। ये हमने एक स्ट्रेटजी बनाई और हम बोल रहे हैं कि एक साथ मान लीजिए हम बोलते हैं कि तीस लॉट बैंक निफ्टी के बाय करो कॉल, और 30 लॉट, ये मैं एक और ऐड कर रहा हूँ, 30 लॉट बाय करो पुट एटीएम के। तो ये मैं इफेक्टली क्या बोल रहा हूँ कि जैसे ही टाइम हो नौ बज के पच्चीस मिनट हो, उस समय एक स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ कॉल और पुट एक साथ बाय करो, कॉल भी बाय करो पुट भी बाय करो, कहाँ का, एटीएम का, ठीक है। ये स्ट्रेटजी काम करेगी कि नहीं करेगी मुझे नहीं पता, आपको अपने हिसाब से स्ट्रेटजी बनाना और बैक टेस्ट करना, तो मैं बैक टेस्ट करके दिखाता हूँ, ठीक है। अब इसका प्रॉफिट और लॉस, कुछ टारगेट लगाना चाहते हैं, स्टॉप लॉस लगाना चाहते हैं, मैं बोलता हूँ इनका स्टॉप लॉस लगाता हूँ। लेट्स से मैं इसको बोलता हूँ कि जब भी इसमें 50 का लॉस हो तो आप ये ये साइड जो है वो एग्जिट कर जाओ, इसमें भी 50 का लॉस हो तो एग्जिट कर जाओ और दूसरी साइड को चलने दो। दूसरी साइड जब चलती रहेगी तो वो तीन बीस पे अपने आप एग्जिट हो जाएगी। तो जैसे मैंने ये स्ट्रेटजी बनाई, ठीक है। अब अगर आप ये बोलते हैं कि ट्रेल स्टॉप लॉस, इसको भी आप चाहें तो ऑन कर सकते हैं कि अगर एक साइड की एग्जिट हो तो दूसरी साइड का स्टॉप लॉस जो है वो ट्रेल करके जीरो पे आ जाएगा, जिसे हम सी टू सी बोलते हैं या कॉस्ट टू कॉस्ट। अब इसको आप यहाँ से क्लिक करके आप इसे बैक टेस्ट कर सकते हैं। तो देखिए ये आपके सामने मैं बैक टेस्ट कर रहा हूँ। अब बैक टेस्ट करने से आपको पता लगता है कि इसमें फायदा हो रहा है कि लॉस हो रहा है। अब देखिए, ये देखिए इकतालीस परसेंट टाइम आपका जो है वो ये प्रॉफिट देगा और अट्ठावन, साढ़े अट्ठावन टाइम ये लॉस देगा, लेकिन ओवरऑल आपको लॉस होगा इस स्ट्रेटजी में, ठीक है। तो अब आप स्ट्रेटजी को चेंज कर सकते हैं कि ठीक है बाय बाय वाली है, मैं इसको दोनों को अगर मैं सेल सेल कर दूंगा तो क्या होता है, मैं फिर से एक बैक टेस्ट रन करके देखता हूं। तो इस तरह से आप 25 बार आप बैक टेस्ट रन कर सकते हैं। आप देखिए इसी स्ट्रेटजी में देखा कि अगर मैं नौ बज के पच्चीस मिनट पे मैं कॉल और पुट दोनों को सेल कर देता हूं और आ, मैं अपना स्टॉप लॉस लगाता हूं पचास पचास का, तो मेरे को पाँच लाख अट्ठावन हज़ार रुपये का प्रॉफिट हुआ है, ठीक है। ये एक साल का वो है। अब आप इसको थोड़ा स्क्रॉल करके देखेंगे तो आप देखेंगे कि, कि ये पिछले एक साल में मतलब आ, ये जो है ये इसमें चार लाख का प्रॉफिट हुआ है, तेईस में एक लाख अट्ठावन बावन हज़ार का प्रॉफिट हुआ है। तो ये आपको सारा प्रॉफिट, लेकिन इसमें एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, देखिए मैक्सिमम ड्रॉडाउन, इसको मिनिमाइज करना होता है, इसको मैक्सिमाइज करना होता है। अब मान लीजिए मैं बोलूँ कि नहीं एटीएम की बजाय अगर मैं आईटीएम वन करूँ दोनों, ठीक है। अब यहाँ पे भी मैं आईटीएम वन कर देता हूँ, तो ये एक्चुअली मैसेज दे रहा है कि आईटीएम वन हो सकता है कि बहुत ज़्यादा लिक्विड ना हो, लेकिन हम निफ्टी बैंक निफ्टी में करते हैं तो उनमें काफ़ी लिक्विडिटी होती है। अब अब आईटीएम वन देखिए यहाँ पाँच अट्ठावन है, मैं आईटीएम वन करके मैं दोबारा से उसको मैं बैक टेस्ट कर रहा हूँ। आप 25 बैक टेस्ट एक हफ्ते में कर सकते हैं। अब देखिए एटीएम की बजाय सिर्फ आईटीएम वन लेने से जो है वो मेरा पाँच लाख से प्रॉफिट बढ़ के दस लाख हो गया, ठीक है। और कितने ट्रेड हुए, कितने उसमें पचास परसेंट प्रॉफिट, पचास परसेंट लॉस, लेकिन इफेक्टिवली एक साल में मुझे जो है वो दस लाख का प्रॉफिट दे के जा रहा है। बाईस में मेरे को सात लाख का प्रॉफिट हुआ, तेईस में मेरे को तीन लाख तैंतीस हज़ार का प्रॉफिट हुआ। तो इस तरीके से जब आपकी स्ट्रेटजी बन जाती है तो आप उस स्ट्रेटजी को सेव कर लीजिए। ये जो सेव स्ट्रेटजी है, ये सिर्फ मैं एग्जाम्पल दिखा रहा हूँ आपके सामने, मैंने रेंडमली बनाया है, मेरी स्ट्रेटजी नहीं है ये, सिंपली मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तो आपने स्ट्रेटजी को सेव कर दिया, मान लीजिए आ, मैं इसको बोलूँ टेस्ट स्ट्रेटजी वन टू थ्री, आपको दिखाने के लिए टेस्ट स्ट्रेटजी वन टू थ्री। अब ये डन कर दिया, ठीक है। अब ये आप देखेंगे कि यहाँ पे ये मेरी स्ट्रेटजीज यहाँ पे सेव हो गई है। तो हमने अकाउंट लिंक कर दिया ब्रोकर के साथ, अपने कुछ जो है वो पॉइंट्स बाय कर लिए। तो अभी आपकी स्ट्रेटजी बन गई है। अब नेक्स्ट स्टेप है उसको फॉरवर्ड टेस्ट करना। तो फॉरवर्ड टेस्ट का मतलब है कि उसको लाइव मार्केट में अभी भेजना, लेकिन ट्रेड नहीं लेना, मतलब पेपर ट्रेड लेना। तो देखिए आप देख सकते हैं कि मेरी स्ट्रेटजी ये टेस्ट स्ट्रेटजी वन टू थ्री अभी जो बनाई थी, अगर मैं उसको बोलता हूँ एक्टिवेट, अब ये मैं किस सेक्शन में हूँ, मैं फॉरवर्ड टेस्ट में हूँ, तो मुझे 50 क्रेडिट लगेगा इस स्ट्रेटजी को लाइव करने में, जो कि 28 दिन तक लाइव रह सकती है। और 28 दिन तक मुझे उसमें कुछ भी चेंजेस करने हैं, मैं चेंजेस कर करके कर करके मैं उसको जो है वो फॉरवर्ड टेस्ट के लिए लाइव कर सकता हूँ, ठीक है। तो अभी देखिए enabling will deduct 50 credit point. अब अब मेरे पास क्रेडिट पॉइंट कितने हैं यहाँ पे देखिए, आप देखेंगे मेरे पास चार हज़ार एक सौ पचहत्तर क्रेडिट पॉइंट्स हैं। और इसमें से अगर मैं ये टेस्ट स्ट्रेटजी को फॉरवर्ड इसके लिए अगर मैं एनेबल करता हूँ, ये देखिए मैंने एनेबल बटन दबाया तो इसने बोला कि 50 क्रेडिट उसने यूटिलाइज कर लिए हैं और एक नया प्लान अडॉप्ट हो गया है। तो अभी ये बोल रहा है कि एक्टिवेट करने के लिए आप इस पर बटन दबा दीजिए। तो अभी मेरी स्ट्रेटजी जो है वो फॉरवर्ड टेस्ट के लिए एक्टिवेट हो गई है। तो अभी क्या लॉस हो रहा होगा, क्या प्रॉफिट हो रहा होगा, वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। बिल्कुल इसी तरह से जब आप फॉरवर्ड टेस्ट हो जाए, कुछ लोग करना चाहते हैं, कुछ लोग फॉरवर्ड टेस्ट नहीं करना चाहते हैं, सिर्फ बैक टेस्ट के बाद ही लाइव जाना चाहते हैं, आपकी मर्जी है। जैसे मैंने अभी आपको बताया फॉरवर्ड टेस्ट, इसी तरह से आप लाइव करने के लिए भी बिल्कुल एग्जैक्टली सेम चीज़ है। देखिए आपकी जो स्ट्रेटजी है उस पर आप एक्टिवेट पे क्लिक करेंगे, सौ क्रेडिट आपके डिडक्ट होंगे, आप यहाँ से उसे एनेबल करेंगे। ये देखिए जैसे मैंने एनेबल किया, हाँ ये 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 बोल रहा है कि आप इसमें पहले ये डिसाइड कीजिए कि आपको नॉर्मल में बाय करना है या एम आई एस में बाय करना है, मार्केट ऑर्डर में बाय करना है या लिमिट ऑर्डर में बाय करना है, और इसे फिर सेव करना है। अब देखिए ये हो गया है और अब हम इसे धन में एक्टिवेट कर देते हैं। यहाँ देखिए ये आपको टोटल एम टी एम भी दिखा रहा है कि सात हज़ार नौ सौ पचास रुपये का एम टी एम है। आप किसी भी समय उस ट्रेड से एग्जिट करना चाहें, जो आपको ये एम टी एम दिख रहा है वो आप यहाँ पे स्क्वायर ऑफ ऑल पे अगर आप क्लिक कर देंगे तो आपके सारे जितने ट्रेड चल रहे हैं वो सब एग्जिट हो जाएंगे। एक अभी जैसे ये वाला जो रनिंग चल रहा है हमारे केस में एक ही चल रहा है, उससे आपको एग्जिट करना है उस समय तो आप स्क्वायर ऑफ पे क्लिक कीजिए, आप स्क्वायर ऑफ करेंगे और आपका ट्रेड जो है वो क्लोज हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये सात हज़ार नौ सौ पचास रुपये का प्रॉफिट हो गया। तो ये है दोस्तों बहुत सिंपल सा तरीका, स्टेप बाय स्टेप मैंने बताया कि पहले आप अकाउंट खोलिए, फिर आप क्रेडिट जो है, और क्रेडिट खरीदने से पहले आप कई स्ट्रेटजीज को फ्री में टेस्ट भी कर सकते हैं, बैक टेस्ट जैसे मैंने बताया, पर आप बहुत सस्ते में तीन सौ रुपये में आप क्रेडिट खरीद सकते हैं। एक महीने की एक स्ट्रेटजी चलाने के लिए आपको सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ के आसपास जो है वो लगता है, अगर आप लाइव मार्केट में करते हैं। अगर आप पेपर मार्केट में पेपर ट्रेड करना चाहते हैं जिसे हम फॉरवर्ड टेस्टिंग बोलते हैं तो सिर्फ पचास रुपये लगेगा। वो करके फिर आप अपनी स्ट्रेटजी बनाइए, स्ट्रेटजी को बैक टेस्ट कीजिए, बार बार बैक टेस्ट कीजिए। ये बैक टेस्ट 25 आपको फ्री में मिलते हैं, लेकिन उसके अलावा भी अगर आप खरीदना चाहें तो थोक के भाव में बहुत कम पैसे में आपको यहाँ पे जो है वो आपको बैक टेस्टिंग मिल जाती है। तो एक्सटेंसिव टाइम, सबसे ज़्यादा टाइम आप बैक टेस्टिंग में करके देखिए, स्टॉप लॉस बढ़ा के, स्टॉप लॉस कम करके, एंट्री टाइम बढ़ा के, एंट्री टाइम कम करके, एग्जिट टाइम बढ़ा के, एग्जिट टाइम कम करके, एटीएम की बजाय आईटीएम वन में जाके, एटीएम की बजाय ओटीएम वन में जाके, इन सब के साथ खेलिए थोड़ा सा। बैक टेस्टिंग में आपका हार्डली कोई पैसा लग रहा है, तो उसमें काफ़ी सारा बैक टेस्ट कीजिए। फिर जब आपको कॉन्फिडेंस आ जाए कि आपकी स्ट्रेटजी अच्छी है तो ही आप उसको एल्गो में डालिए और लाइव मार्केट में भेजिए। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो। थोड़ा लंबा हुआ है आई अंडरस्टैंड, लेकिन अगर हेल्पफुल रहा हो तो एक थम्सअप जरूर देना, और आपके कोई भी क्वेश्चन हो AlgotEst के बारे में या algo trading इन जनरल तो आप मुझसे पूछिए, मैं श्योरली आपको आंसर करूंगा। Thank you very much, have a good day, bye bye.